नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं class 10 math chapter 2 polynomial की एक्सरसाइज 2.2 का question number 2। And I hope आपको हमारी सारी वीडियो पसंद आ रही हैं। अगर पसंद आ रही तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 2 से आज हम शुरू कर रहे हैं, ठीक है। इसमें तो क्वेश्चन पहले पढ़ लेते हैं, आराम से लिखा हुआ है क्वेश्चन में, फाइंड अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। देखिए हमको एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालनी है। क्या निकालनी है? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल मतलब जिसमें डिग्री कितनी होती है पॉलिनोमियल की, 2 होती है, यानी कि जो x की मैक्सिमम पावर होगी, वेरिएबल की जो मैक्सिमम पावर होगी वो 2 होगी, ठीक है। चलिए तो हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करना है each with the given number. नीचे कुछ नंबर दे रखे हैं, first part, second, third, fourth, fifth और सिक्स पार्ट में, ठीक है। Given number as the sum, फिर दूसरा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज रेस्पेक्टिवली। ध्यान रखना पहला वाला सम ऑफ जीरोज है एंड दूसरा वाला क्या है, प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। क्लियर है। तब हमको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालनी है, ठीक है। हमको क्या क्या दे रखा है, एज द सम, फिर दूसरा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। तो पहला सम ऑफ जीरोज है, दूसरा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है। तो देखो पहला वाला क्वेश्चन करते हैं। देखिए पहला ये है हमको one upon four comma minus one. तो पहला वाला है सम ऑफ जीरोज, यानी कि अल्फा प्लस बीटा जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, वन अपॉन फोर। दूसरा आपका ये प्रोडक्ट ऑफ जीरो, यानी कि alpha into beta equal to minus one. तो हमें क्या निकालनी है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। तो देखिए ये फॉर्मूला है, आप इस फॉर्मूले को बढ़िया करके याद रखिए, ठीक है, काम आएगा। देखिए फॉर्मूला क्या है, x। देखिए हम जो इक्वेशन लिख रहे हैं क्वाड्रेटिक, वो x की वेरिएबल की फॉर्म में लिख रहे हैं। किस फॉर्म में लिख रहे हैं, x की फॉर्म में लिख रहे हैं, ठीक है। तो इक्वेशन क्या है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta equal to zero. तो ये इक्वेशन लिख दी, ध्यान रखना ये इक्वेशन है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की, x square minus alpha plus beta मतलब sum of zeros into x plus product of zeros, ठीक है, इक्वल टू जीरो कर दो। जीरोज के लिए जीरो ही करना पड़ता है, आप नहीं भी करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू रख दो वन अपॉन फोर और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू रख दो माइनस वन, तो प्लस माइनस माइनस वन, ठीक है। अब आपने क्या किया इसको, ये इक्वेशन कैसे बनी इसके बाद देखिए, ये इक्वेशन के लिए हमने पूरी इक्वेशन को अपॉन में कितना था, देखिए फोर था, तो इस फोर को हटा दो, तो फोर से मल्टीप्लाई कर दो पूरी इक्वेशन को। भाई पूरी ये है ना equation, x square minus one upon four x minus one, ये है इक्वेशन। इस पूरी इक्वेशन को फोर से इंटू कर दो ऐसे, फोर एक्स स्क्वायर फोर वन जा फोर माइनस फोर वन जा फोर, फोर से फोर कैंसिल, तो कितना बचा four x square minus x minus four. तो यही चीज मैंने लिखी हुई है, देखिए यही चीज हमने लिखी हुई है। क्लियर हो गया कैसे आई ये वाली इक्वेशन। इसके बाद फोर से मल्टीप्लाई कर दो, फोर से ही क्यों किया, क्योंकि फोर अपॉन में था, अगर थ्री होता तो थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, टू होता तो टू से, फाइव होता तो फाइव से मल्टीप्लाई, ठीक है। ये या एलसीएम ले लो आप, जैसा आपको अच्छा लगता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं।
Product sum of zeros root two ये है, product of zeros alpha into beta ये है, ठीक है। Quadratic polynomial formula alpha plus beta रखा कितना, root two, alpha into beta रखा वन अपॉन थ्री। अब क्या किया, थ्री अपॉन में थ्री से multiply, three three root two and three यहाँ करेंगे, थ्री से थ्री कैंसिल वन टाइम, ठीक है, इक्वल टू जीरो। जीरो करो या ना करो कोई दिक्कत नहीं है, ये आपकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल हो गया सेकंड पार्ट, ठीक है। चलिए थर्ड पार्ट आते हैं। सारे पार्ट ऐसे अगर आप ढंग से करें तो बहुत बढ़िया पार्ट है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अल्फा प्लस बीटा ये हो गया जीरो, ये root five alpha into beta quadratic polynomial formula, ये जीरो रखा, ये alpha into beta root five, zero into x zero, इसका कोई मतलब नहीं है, सिंपल रूट फाइव बच गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका answer. Fourth part, alpha plus beta भी वन, अल्फा इंटू बीटा भी वन, तो फॉर्मूले में यहाँ भी वन और यहाँ भी वन, तो वन एक्स चाहे सिंपल एक्स लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे करते हैं, माइनस वन ये वन अपॉन फोर, तो ये प्लस वाला माइनस और इंटू वाला वन अपॉन फोर यहाँ रख दो, माइनस माइनस प्लस हो गया, ये वन अपॉन फोर, फोर से मल्टीप्लाई कर दो, फोर, यहाँ फोर से फोर कैंसिल, यहाँ फोर से फोर कैंसिल, ये आ गया। सिक्स वाला ये अल्फा प्लस बीटा ये है, अल्फा इंटू बीटा ये है, इक्वेशन यहाँ फोर रखा, यहाँ वन रखा, ठीक है। इस तरह से आपने ये सिंपली ये एक्सरसाइज कर ली, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम इसी में एक्सरसाइज 3.3 के लिए बढ़ते हैं, ठीक है। हम एक्सरसाइज three point two point three sorry two point three बढ़ते हैं। आपको पता है पहले चैप्टर में भी आपको बता रखा है डिवीजन एल्गोरिथम फॉर पॉलिनोमियल, ठीक है। तो डिवीजन एल्गोरिथम तो बता ही रखा हमने, यही होता है dividend equal to divisor into quotient plus remainder, ठीक है। आई बात समझ में भाई, अगर डिविडेंड में पी एक्स बोल लूं, मतलब जो पॉलिनोमियल गिवन होगा, डिविजर डिवाइजर क्या बोल रहे हैं, जी एक्स, क्वोशेंट क्यू एक्स और रिमाइंडर क्या बोल रहे हैं, आर एक्स. और ध्यान रखना जी एक्स जीरो नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि डिवाइजर जीरो नहीं होगा। अगर डिवाइजर मतलब जिससे डिवाइड कर रहे हैं भाई, ऊपर जो होता है नोमेटर अपॉन, ये पी एक्स हो गया आपका नोमेटर और जी एक्स हो गया आपका डिनोमिनेटर, ठीक है। इससे इसको डिवाइड करते हैं हम लोग। अगर नीचे वाला जी एक्स ही आपका अगर जीरो हो गया तो ये क्या होता है, इन्फिनिटी होता है। क्या होता है, इन्फिनिटी, मतलब नॉट डिफाइंड, यानी कि इस तरह की चीजों को हम डिफाइंड नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ध्यान रखना। तो इसीलिए कह रहा है ये चीज जीरो नहीं होनी चाहिए आपकी, ठीक। देखिए आपको सिंपल एक फॉर्मेट बताते हैं, आप इस तरह से डिवाइड करते होंगे ना आप, ठीक है। जो अंदर जिसको डिवाइड करना हो ये हो है डिविडेंड, जिससे डिवाइड करना वो ये है, ठीक है। जो यहां लिखते हो उसको आप क्वोशेंट बोलते हैं और जो बच के आता है उसे आप रिमाइंडर बोलते हो। भाई बोलते हो नहीं बोलते हो। मान लीजिए आप फाइव से ट्वेंटी सिक्स को इंटू कर रहे हो, ठीक, डिवाइड कर रहे हो, तो कितनी बार जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और बचा कितना वन। तो ये आपका पी एक्स हो गया, ये आपका जी एक्स हो गया, ये आपका क्यू एक्स हो गया और ये आपका आर एक्स हो गया। तो यही चीज तो हम बता रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज को हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए dividend, dividend equal to dividend क्या है ट्वेंटी सिक्स, क्वोशेंट क्या है फाइव, सॉरी हाँ क्वेश्चन फाइव है, डिवाइजर क्या है? फाइव, फाइव डिवाइजर और five quotient, divisor quotient plus remainder क्या है? वन। अब इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो, वही आएगा। देखिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और वन कितना हो गया? ट्वेंटी सिक्स, बिल्कुल सही आ रहा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बना हुआ आपको, ये फर्स्ट चैप्टर में भी डिफाइन किया हुआ ये फॉर्मूला, ठीक है, अच्छी तरीके से क्लियर है। तो ये कभी भी जीरो नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। यूजिंग डिवीजन एल्गोरिथम, ऐसे ही मतलब डिवाइड का हमने यूज करना है, ठीक है। तो क्या divide the polynomial P x, हमको डिवाइड करना है किसको? पी एक्स को, by the polynomial g x. P x ये देखिए, पी एक्स ये है और जी एक्स ये है, ठीक है। आपको एनसीईआरटी बुक में ये क्वेश्चन मिल जाएगा इजीली, ठीक है। तो डिवाइड करना है the polynomial P x by the polynomial g x, यानी कि ये करना है आपको P x upon g x करना है, ठीक है। एंड फाइंड द क्वोशेंट, हमको क्वोशेंट निकालना है, यानी कि जो ये आता है ये निकालना है, एंड रिमाइंडर, रिमाइंडर मतलब ये वाला। तो आपको ये मालूम है, ये मालूम है आपको, ये दो चीज चाहिए, क्वोशेंट और रिमाइंडर आपको चाहिए, ठीक है। तो ये अपॉन ये करो, कर दिया आपने अपॉन, तो डिवाइड करने का ये वाला रूल हम फॉलो करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया डिवाइजर, अंदर आ गया आपका डिविडेंड, ठीक है। तो कट, ये इस इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका क्या है, ये क्वेश्चन शायद आपने, अ, एट्थ नाइन में भी किए होंगे, एक बार आप दोबारा से देख लीजिए इस तरह के क्वेश्चन को। यहाँ आपने इसको हटाना पड़ता है, टारगेट ये रहता है, मतलब ये टू पावर है तो हमको टू पावर से नीचे लाना, अभी पावर कितनी है यहाँ पे थ्री है, तो हमको इस वाली टू पावर से इसको कम में लाना पड़ता है, इतना डिवाइड इसको करना पड़ता है। तो हमारा टारगेट ये है एक्स की पावर थ्री, देखिए एक्स की पावर थ्री, यहाँ एक्स की पावर टू है, तो मैंने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स से। तो एक्स की इंटू कीजिए आप, भाई आप एक्स की इंटू कीजिए किसके साथ, इस पूरी इक्वेशन के साथ, ठीक है। तो देखिए क्या आएगा, सॉरी इस एक्स की इंटू इसके साथ, तो ऐसे तो करते हैं भैया आप, जैसे मैंने भी बताया फाइव का टेबल जब आप ट्वेंटी सिक्स में देते हो तो क्या करते हो, फाइव फाइव जा इनकी इंटू होते ना, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और तब माइनस करा वन बचा, ऐसे ही करते रहो। तो वही तो कर रहे हैं, इस एक्स की इंटू इससे कर रहे हैं, तो एक्स की इंटू किससे करेंगे हम, एक्स स्क्वायर माइनस टू से, एक्स स्क्वायर माइनस टू से। तो एक्स अंदर गया, क्या हो गया, एक्स की पावर थ्री माइनस भाई plus minus minus two x, कितना हो गया टू एक्स, तो ये आ गया एक्स क्यूब। और टू एक्स को इतनी दूर क्यों लिखा सर आपने, भाई टू एक्स को इसलिए लिखा दूर क्योंकि आपको पता है लाइक टर्म लाइक टर्म के साथ ऐड होता है और सब्ट्रैक्ट होता है, मतलब एक्स की पावर थ्री वाला एक्स की पावर थ्री के साथ ऐड होगा, एक्स वाला एक्स के ही साथ ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा। तो एक्स स्क्वायर वाला टर्म है ही नहीं, देखिए इसमें इंटू करने पे एक्स स्क्वायर हमको मिला ही नहीं, तो उसको एक्स स्क्वायर के नीचे लिखो या ना लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर लिख भी दोगे तो ये एक्स वाला एक्स के ही साथ जुड़ेगा, ना कि एक्स स्क्वायर के साथ, ठीक है। तो सर एक्स से ही क्यों किया, क्यों? क्योंकि ये तीन पावर हटानी है मुझे, यहाँ कितनी पावर थी, दो, तो मैं एक पावर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है, क्लियर है। इसलिए दो और एक तीन पावर हो गई, एक्स टू टू एक्स। अब क्या करेंगे हम, सब्ट्रैक्ट, तो ये प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, ये कट गया, बचा माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर, ये फाइव एक्स और ये टू एक्स प्लस प्लस क्या हो गया, ऐड हो गया सेवन एक्स, माइनस थ्री उतार दिया। अब किससे करेंगे, इसको हटाना, फिर एक्स स्क्वायर तो है ही, क्या चाहिए, माइनस थ्री चाहिए, क्या चाहिए, माइनस थ्री, तो आप माइनस थ्री इंटू कीजिए, किसके साथ, इसके साथ, एक्स स्क्वायर माइनस टू के साथ। भाई माइनस थ्री इंटू किसके साथ करनी है, एक्स स्क्वायर माइनस टू के साथ, तो कीजिए minus three x square minus minus plus three two जाओ सिक्स, इस तरह से आपने इंटू कर दी। क्या करा, minus three square plus six, six मैंने नंबर के नीचे लिख दिया क्योंकि एक्स सेवन एक्स के साथ उसने ना ऐड होना है ना ही सब्ट्रैक्ट होना है, ठीक है। तो आप इस तरह से कीजिए, तो साइन चेंज, ये प्लस और ये प्लस का माइनस, ये कट गया, उतारा सेवन एक्स और ये माइनस थ्री और माइनस सिक्स माइनस का नाइन, ठीक है। तो ये ऊपर वाला हो गया आपका क्वेश्चन और ये वाला हो गया आपका रिमाइंडर, ठीक है। तो यही तक आज इस वीडियो में लेते हैं, और अगर आपको समझ में आते हैं वीडियो तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिख के आप जरूर बताएं, और चैनल अगर आप वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.